Hello students, I am Doctor Rahul Kaushik from Ramis Institute of Vocational and Technical Education, Greater Noida. आज जो टॉपिक हम आपके लिए लेके आए हैं ये आपके सेकंड यूनिट न्यूट्रास्यूटिकल से है, आपके सब्जेक्ट Herbal Drug Technology से। Herbal Drug Technology के सेकंड जो यूनिट है उसका ये टॉपिक है। टॉपिक का नाम है possible side effects and interactions of various drugs like kava kava के इंटरेक्शन के बारे में पढ़ेंगे, Ginkgo Biloba के इंटरेक्शंस के बारे में पढ़ेंगे और ginseng ड्रग के इंटरेक्शन के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं आज। तो शुरू करते हैं अपनी पहली स्लाइड से। हमें शुरू करने से पहले ये पता होना चाहिए कि इंटरेक्शंस वास्तव में होते क्या हैं, what are interactions. तो जैसे हमने लास्ट क्लास में बताया, drug interactions are alterations in the pharmacological activity of of a main drug due to concomitant use of a food material और और अ ड्रग और और अ एनी अदर सब्सटेंसेस। तो इसका मतलब ये हो गया कि आपकी मेन ड्रग का जो फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट है वो ऑल्टर हो जाता है ड्यू टू, साथ में अगर हम उसके कोई फूड मटेरियल ऐसा ले लें या फिर कोई ड्रग ऐसी ले लें या कोई हर्ब ऐसी ले लें जिसका उस ड्रग के साथ इंटरेक्शन होता है, और इस इंटरेक्शन की वजह से क्या हो सकता है, जो आपकी मेन ड्रग है उस मेन ड्रग की जो एक्टिविटी है वो बढ़ सकती है बहुत ज़्यादा, या वो घट सकती है, या फिर वो किसी और ड्रग के जैसा एक्टिविटी शो कर सकती है, यानी कि जो मेन इंटेंडेड इफेक्ट है उस ड्रग का उस इफेक्ट से अलग हट के कोई और इफेक्ट वो शो कर सकती है। तो ये ड्रग इंटरेक्शंस हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पे हम हर्ब्स के और ड्रग के इंटरेक्शन पढ़ेंगे, तो हमें हम कुछ हर्ब्स के पढ़ेंगे। जैसे पहली हर्ब है आपकी कावा कावा। कावा कावा जो हर्ब है ये अवा पेपर इसको हम बोल देते हैं या फिर अवा रूट बोल देते हैं, अवा हम इसको नाम से जानते हैं। और इसको आप देखो तो ये आपके पान के पत्ते की तरह आपको देखने को मिलेगी, जैसा आप यहाँ देख सकते हो। और पाइपरेसी फैमिली का है, पा, पान पान का पत्ता वो भी पाइपरेसी फैमिली का होता है। तो ये जो कावा कावा है इसका बॉटनिकल सोर्स है dried roots of plant, dried roots of plant Piper methysticum. Piper methysticum एक बेल है, ये क्रीपिंग बेल है, और जैसे आपका पान का पान की बेल होती है वैसे ही है, गिलोय की बेल वैसी ही होती है। तो ये जो प्लांट है इसकी रूट्स हम लोग इस्तेमाल करते हैं एज अ ड्रग, और उन रूट्स के साथ क्या इंटरेक्शन होगा वो हम आगे देखने वाले हैं। ज्योग्राफिकल अगर इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखें कि दुनिया में कहाँ कहाँ ये प्लांट उगता है या उगाया जाता है, तो हम देख सकते हैं कि it is grown in islands in Pacific Ocean, Melanesia, Micronesia and Polynesia. तो ये आइलैंड्स हैं आपके पैसिफिक ओशियन के अंदर, तीनों आइलैंड एक साथ हैं, इनके नाम है मेलानेशिया, माइक्रोनेशिया, पोलिनेशिया। ये आ, इन एशिया का नेटिव है प्लांट, वहाँ पे ये आ, पहली बार उगाया गया या उगा और नेचुरली उगा, तो वहाँ पे पाया भी जाता है। इसके अलावा अगर इसकी मॉर्फोलॉजी की हम बात करें, मॉर्फोलॉजी में अगर आप देखो तो it is a shrub हैविंग हार्ट शेप्ड लीव्स, ऐसी हार्ट शेप्ड लीव होंगी, and green woody stem with swollen nodes, और ये वुडी स्टेम आपकी ग्रीन है, स्वेलन नोड्स यहाँ पे कहीं कहीं गांठ मिलेंगी आपको, विद वन सीड। आपके जो फ्रूट होगा बेरी टाइप का होगा, उसमें एक सीड होगा, जैसे ऐसे फ्रूट होगा और ऐसे, तो ये एक सीडेड फ्रूट होगा। सीड बहुत बड़ा होता है जनरली, पल्प बहुत कम होगा। जैसे आपने बेरीज खाई होंगी तो वहाँ पे आपको ऐसा देखने को मिलेगा। हम केमिकल कॉन्स्टेंट की बात करें, कावा कावा के अंदर कौन से केमिकल होते हैं, क्योंकि यही केमिकल हैं जो आपकी मेन ड्रग के साथ इंटरेक्ट करने वाले हैं, तो हमें पता होना चाहिए कि कौन से केमिकल कॉन्स्टेंट आपकी ड्रग के अंदर मौजूद हैं। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे कवेन इसका मेन इंग्रेडिएंट है, मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट है, मिथाइल मिथाइस्टीन है, येंगोनिन है मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट, डाइहाइड्रोकवेन है, डाइहाइड्रोमिथाइस्टीन है और डेसमिथोक्सी येंगोनिन है। तो ये chemical constituent, major chemical constituent जो आपके ड्रग में मौजूद हैं और यही आपके इंटरेक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। फिर जो माइनर कॉन्स्टिट्यूएंट है इसके अंदर वो है चेलकोन्स हैं, फ्लेवोकाविन है, ए बी सी फ्लेवोकाविन्स हैं, जो फ्लेवोनॉइड्स हैं वो माइनर कॉन्सेंट्रेशन में उनका जनरली इंटरेक्शन कम होता है। इसके अलावा इसके अंदर आपको वाटर मिलेगा 12%, 43% स्टार्च मिलेगा, 20% फाइबर मिलेगा, शुगर्स और मिनरल मिलने वाले हैं जिनका जनरली इंटरेक्शन नहीं होता। मेन इंटरेक्शन होता है मेजर कंपोनेंट्स का, इनका मेन जो आपका इंटरेक्शन होगा इन ड्रग के साथ होगा, इन केमिकल कॉन्स्टेंट के साथ होगा। यूज़ क्या है, कहाँ पे हम यूज़ करते हैं कावा कावा को? तो kava kava it decrease the anxiety, anxiety कम करता है, मतलब आपको सीएनएस को डिप्रेस करता है, स्ट्रेस होगी उसको डिक्रीज करता है, इंसोम्निया होगा, नींद नहीं आती होगी तो उसको शांत करता है, आपको नींद आएगी, तो सीएनएस डिप्रेसेंट की तरह ये काम करता है। इसके अलावा पोस्ट मेनोपॉजल सिम्टम्स है उनको ये शांत करता है। It may be use in the treatment of cancer, और इसके यूज हैं कैंसर में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, या attention deficit hyper activity syndrome या डिसऑर्डर, जब आपको कोई आ, आ, मतलब आपको अटेंशन नहीं मिल रही, आपको कोई पूछ नहीं रहा, उस टाइम पे आप हाइपर एक्टिव हो जाते हो, तो ऐसे डिसऑर्डर्स को ट्रीट करने के लिए भी इसको हम यूज़ कर सकते हैं कावा कावा को, क्योंकि ये एक सीएनएस डिप्रेसेंट की तरह काम कर सकता है। इसके अलावा एपिलेप्सी, जहाँ पे ब्रेन में बहुत ज़्यादा एक्टिविटी, हाइपर एक्टिविटी होती है, उसमें भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। साइकोसिस हुआ, डिप्रेशन हुआ, हेडेक हुआ, यहाँ पे सब में आप इसको कावा कावा को यूटिलाइज कर सकते हो। इसके अलावा कॉमन ट्रीटमेंट ऑफ कोल्ड में आप इसको इस्तेमाल करते हो, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है वहाँ पे आप इस्तेमाल कर सकते हो, ट्यूबरकुलोसिस है, मसल पेन हुआ, यूटीआई इन्फेक्शन हुआ या स्किन डिसीजेज हुई, यहाँ पे सभी जगह आप कावा कावा को एम्प्लॉय कर सकते हो। अब वो तो थे इनके यूजेस। इसके अलावा उन यूजेस के साथ कौन से साइड इफेक्ट नॉर्मली होते हैं? नॉर्मली अगर देखो तो साइड इफेक्ट आपके लिवर डैमेज इसका कॉमन साइड इफेक्ट है, अगर आप इसको बहुत लंबे समय तक लेते हो, प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन के टाइम पे आपको लिवर डैमेज हो सकता है। इसके अलावा it aggravate symptoms of depression, depression के सिम्टम्स जो होते हैं उनको ये बढ़ा सकता है, क्योंकि सीएनएस आपका सीएनएस जो है उसको डिप्रेस करता है। तो अगर आप ज़्यादा मात्रा में ले लो तो उसको बहुत ज़्यादा डिप्रेशन कर सकता है, तो ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। इसके साथ साथ it may cause urinary retention, blurred vision and gastrointestinal discomforts. तो ये इसके साइड इफेक्ट्स है, कॉमन साइड इफेक्ट्स है, बिना किसी ड्रग के साथ लिए हुए ये कॉमन साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। इसके अलावा इसको कॉन्ट्राइंडिकेट किया गया है कि आप प्रेगनेंसी और लैक्टेशन में इसको आप नहीं ले सकते। तो ये इसके कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं। अब हम बात आती है इंटरेक्शंस की कि कहाँ पे ये ड्रग इंटरेक्ट करेगी, तो इंटरेक्शंस हमें पता होना चाहिए। अगर हम इसे अल्प्राजोलाम के साथ लेंगे, अल्प्राजोलाम जो कि खुद ही एक सीएनएस डिप्रेसेंट है, उसके साथ अगर हम लेंगे तो ये बहुत ज़्यादा ड्रोजीनेस कॉज करेगा, आपको बहुत हमेशा नींद सी आई रहेगी, ठीक है। तो इसको आप ध्यान रखिए, अल्प्राजोलाम के साथ नहीं लेना। इसके अलावा और सो सीएनएस डिप्रेसेंट है उनके साथ आपको इसको नहीं लेना, क्योंकि ये खुद ही एक सीएनएस डिप्रेसेंट है। इसके अलावा ये कुछ ड्रग्स हैं उनके एब्जॉर्प्शन में आ, को जो है अफेक्ट करता है, बढ़ाता है, जैसे कि एंटी कैंसर ड्रग है आपकी, एटिपोसाइड्स है, पेस्लिटैक्सल है, विनक्रेस्टिन, विनब्लास्टिन है, या कुछ एंटीवायरल ड्रग है, इंडिनाविर है, नेल्फियाविर है, सिमेटिडीन है, को, कुछ कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स हैं, इन सब के जो एब्जॉर्प्शन वगैरह है उनको ये बढ़ाता है। इसके अलावा इसका जो इंटरेक्शन है वो और मेडिसिन के साथ, जैसे कि एसिटामिनोफेन हुआ आपका, एमियोडेरोन हुआ, आइसोनियाजिड हुआ, एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग हुई, मिथाइल डोपा हुआ, इंट्राजोल हुआ, और इन सब के साथ ये आपका जो जो आपकी ड्रग है ये इंटरेक्शन कॉज कर सकता है and it can lead to hepatotoxicity also. Hepatotoxicity मतलब ये जनरली जब लिवर को डैमेज करता है, लिवर को अगर लंबे टाइम तक लोगे तो आपको लिवर को डैमेज करेगा, तो हिपेटोटॉक्सिसिटी जो वो जनरली नॉर्मली कॉज करेगा। तो इसके इंटरेक्शंस हैं। फिर दूसरी ड्रग है हमारी Ginkgo Biloba. Ginkgo Biloba जिसको मेडन हेयर ट्री के नाम से भी हम लोग जानते हैं या क्यू ट्री के नाम से भी हम इसको जानते हैं। ये जो प्लांट है आपका, इसमें आप देख सकते हो ये बाइलोब्ड लीफ आपको मिलती है, इस प्लांट के अंदर बाइलोब्ड लीफ आपको देखने को मिलती है। अब जो आपकी आपका जो यूज़ है, मतलब जो कौन सा पार्ट हम इसका ड्रग की तरह यूज़ करते हैं, तो यही लीफ है जिसको हम ड्रग की तरह यूज़ करते हैं। Dried leaves of Ginkgo biloba of family Ginkgoaceae, ये इसका बॉटनिकल सोर्स है। हम ड्राइड लीव्स को इस्तेमाल करते हैं एज अ ड्रग, और इसी ड्रग के अंदर जो, इसी लीफ के अंदर जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है उनके इंटरेक्शंस हम लोग आगे देखेंगे। इसका ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन आप देख सकते हो, चाइना में, यूएसए में, जापान में, यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में बहुत अच्छे से आपको मिलता है। मॉर्फोलॉजी हम देख चुके हैं, जैसे कि it is it is having bilobate leaves with bright yellow flowers, इसमें येलो कलर के ब्राइट फ्लावर्स मिलते हैं। अब बात आती है केमिकल कॉम्पोजिशन के, कौन से केमिकल्स हैं जो इंटरेक्ट करने वाले हैं, ये पता होना चाहिए। इसी को हम पढ़ना चाहते हैं, इसी इंटरेक्शंस को हम पढ़ना चाहते हैं। तो इसमें जो केमिकल कॉन्स्टेंट होते हैं, लीव्स की अगर हम बात करें तो लीव्स के अंदर वैरायटी ऑफ ग्लाइकोसाइड्स मिलते हैं, जैसे कि प्रीडोमिनेंटली हम देखें फ्लेवेनॉल है, mono di and tri glycosides of isorhamnetin, kaempferol and quercetin. तो आइसोरेमनेटिन के मोनो, डाई और ट्राई ग्लाइकोसाइड्स यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा फ्लेवोनॉइड्स हैं जैसे कैम्फेरॉल है, क्वेरसेटिन है, ये भी इसमें मेजर क्वांटिटी में अवेलेबल हैं और इन्हीं केमिकल की वजह से इसका कोई इंटरेक्शन, पॉसिबल इंटरेक्शन हो सकता है, वो हम आगे स्लाइड्स में देखेंगे। माइनर कॉन्स्टिट्यूएंट इसके अंदर क्या है, बायोफ्लेवेंस हैं जैसे कि जिंगेटिन है, जिंकोलिक एसिड है, बाइलोबेटिन है, डाइटर्पिन लैक्टोन है जिसकी वजह से इसमें एरोमा भी होती है, जिंकोलोसाइड्स हो A B C up and J. तो ये केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट माइनर कॉन्स्टिट्यूएंट हैं जिनका शायद कोई डायरेक्ट इंटरेक्शन आपके मेन ड्रग के साथ ना हो, लेकिन still they take part in the interaction. इसके अलावा इसके जो अंदर जो है 12% वाटर कंटेंट है, 43% starch, 20% fibre, sugars and minerals, इनका जनरली कोई इंटरेक्शन नहीं होता क्योंकि ये जनरली जनरल चीज़ें हैं। जो मेन इंटरेक्शन होगा वो मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट के साथ होगा, इन ग्लाइकोसाइड्स के साथ या फिर आ, ये जो फ्लेवेनॉल्स है इनके साथ। तो हम देखते हैं आगे यूजेस क्या है, जनरली हम कहाँ यूज करते हैं जिंकगो को। तो जिंकगो जो है वो एक एंटी लिपिडेमिक ड्रग है, एंटी डायबिटिक भी इसका यूज है और एंटीऑक्सीडेंट एक्टिविटी। तो हमने देखा ना पहली क्लासेस में हमने देखा कि एंटीऑक्सीडेंट अगर कोई चीज़ है तो हम उसको बहुत सारे डिसीजेज में इस्तेमाल आसानी से कर सकते हैं। तो यहाँ पे जिंकगो जो है वो बहुत अच्छी एंटी लिपिडेमिक है, लिपिड आपका कम कर जाता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल आपका जो है कम हो जाता है। इसके अलावा एंटी डायबिटिक इफेक्ट आपका शुगर कम हो जाता है अगर आप जिंकगो को यूज़ करते हैं। इसके अलावा it reduces the anxiety and also treat dementia, भूलने की आदत अगर आपको है उसमें यूज़ कर सकते हो आप इसको, या एंग्जाइटी अगर आपको होती है तो उसके लिए भी आप इसको जिंकगो को इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा it also act as anti allergic anti allergic drug, ठीक है, जो इसके केमिकल कॉन्स्टेंट बहुत सारे फ्लेवोनॉइड्स वगैरह हैं उनकी वजह से इसका एंटी एलर्जिक इफेक्ट भी देखने को मिलता है। इसके अलावा वायरस, अगर वायरल इन्फेक्शन है उसमें एंटीवायरल का काम करेगा, एंटी प्रोलिफरेटिव यानी कि एंटी इन्फ्लामेटरी एक्टिविटी यहाँ पे देखने को मिल सकती है और एंटी कार्सिनोजेनिक एक्टिविटी इस जिंकगो की आपको देखने को मिल सकती है। इसके अलावा जो मेन केमिकल जो उसके फार्माकोलॉजिकल एक्टिविटी हैं वो हम देख चुके हैं, हाइपोलिपिडेमिक और एंटी डायबिटिक। इसके अलावा जो सब्सिडरी इसके यूजेस हैं वो आपका कार्सिनोजेनिक एंटी कैंसर ड्रग के तौर पे हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, एंटीवायरल, एंटी प्रोलिफरेटिव एजेंट और एंटी एलर्जिक। इसके साथ साथ एंटी इन्फ्लामेटरी और हेपेटोप्रोटेक्टिव जो एक्टिविटी हैं वो भी इसके अंदर देखने को मिलती हैं Ginkgo Biloba के अंदर। फिर साइड इफ़ेक्ट्स, बिना किसी ड्रग के साथ अगर हम इसको लेते हैं तो कॉमनली जो साइड इफ़ेक्ट हमें देखने को मिलते हैं वो कौन कौन से, ये हमें पता होना चाहिए। जैसे कि आप इसको लेते हो ड्रग को तो you can you can suffer stomach upset, आपको uh, पेट की शिकायत हो सकती है, पेट दर्द हो सकता है या डायरिया हो सकता है, या फिर आपको लूज मोशन हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, स्टमक आपकी अपसेट रह सकती है, हेडेक आपको हो सकता है, डिजीनेस हो सकती है आपको, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, जैसे मैंने बताया, increase in force of heart beat, आपका हार्ट बीट जो है वो बढ़ सकता है। इसके अलावा allergic reaction, allergic skin reactions आपको हो सकते हैं अगर आप जिंकगो को ज़्यादा कंसंट्रेशन में बहुत लंबे समय तक यूज़ करेंगे। इसके अलावा हाई डोज अगर देखा जाए High dose of leaf extract may increase the risk of liver and thyroid cancers. तो एक तरफ ये जो ड्रग है वो आपका एंटी कैंसर भी काम कर रही है, और अगर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन में इसको आप ले लेते हैं तो वो कैंसर भी कॉज कर सकते हैं, cancer of liver and cancer of thyroid. तो एक कॉमन सेइंग है, एक कॉमन कहावत है, जैसे आपने सुना होगा कि अति किसी चीज़ की अच्छी नहीं होती, ज़्यादा किसी कोई चीज़ अगर आपके पास है तो उसको लिमिटेड लिमिटेड अमाउंट में कंज्यूम करना चाहिए। ज़्यादा अगर किसी चीज़ को खाएंगे तो वो आपको बीमार भी कर सकती है। तो और यूजेस देखें इसके, जिंकगो के जो सीड्स होते हैं they can cause seizure and death. तो ये यहाँ पे प्रिकॉशन लेना पड़ेगा। अगर सीड्स जिंकगो के आपके पास हैं तो उनको आपको सेफली रखना है, क्योंकि they can cause seizure and even death also. तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा it is not safe in pregnancy and lactation, क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें इसके अंदर, ऐसे कॉन्स्टिट्यूएंट इसके अंदर हैं जो प्रेगनेंसी को अबॉर्ट कर सकते हैं, या फिर लैक्टेशन जब होगा तो वो आपका कोलेस्ट्रम या जो मदर मिल्क होता है उसके थ्रू जो है बच्चे के अंदर आ सकता है और बच्चे के अंदर कुछ कॉम्प्लिकेशंस कॉज कर सकता है। तो इसीलिए इसको कॉन्ट्राइंडिकेटेड किया जाता है। अब बात आती है इंटरेक्शंस ऑफ जिंकगो की। तो कौन से इंटरेक्शंस हैं जो जिंकगो के साथ हो सकते हैं, कौन सी ऐसी ड्रग है जो जिंकगो के साथ रिएक्ट कर सकती है, या जिंकगो किन ड्रग के साथ रिएक्ट कर सकता है, ये हमको पता होना चाहिए। जैसे कि when ginkgo is administered with ibuprofen, it increases chances of bruising and bleeding. हमने बताया कि शुरुआत में हमने इसके यूजेस देखे, यूजेस में क्या था कि it is anti lipidemic. Anti lipidemic मतलब लिपिड लोअरिंग, आपका जो लिपिड कंटेंट है आपके ब्लड वेसल्स में उसको कम करेगा, ब्लड के अंदर जो लिपिड है उसको कम करेगा। इसका मतलब क्या हुआ, आपका लिपिड कम हुआ तो आपका ब्लड जो है वो बहुत फास्ट मूव करेगा, मतलब क्लियरली विदाउट एनी ऑब्स्ट्रक्शन आपका ब्लड जो है फ्लो करेगा। ठीक है, लिपिड ज़्यादा हो जाते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, स्ट्रोक वगैरह भी आ सकता है। तो यहाँ पे यूज़ क्या था जिंकगो का, इट इज़ एंटी लिपिडेमिक, मतलब लिपिड को कम करता था। लेकिन अगर आप इसको आइबुप्रोफेन के साथ लेंगे जो कि खुद भी एक ब्लड थिनर है, ठीक है, आइबुप्रोफेन ब्लड थिनर है, और अगर इसको साथ आप जिंकगो भी लेते हैं तो क्या होगा, it increases chances of bleeding and bruising. तो मतलब आपका जो छोटे छोटे कैपिलरीज हैं, ब्लड कैपिलरीज है, वहाँ पे आपको ब्रूसिंग हो सकती है या वहाँ पे ब्लीडिंग हो सकती है ड्यू टू कॉन्कॉमिटेंट या simultaneous intake of ginkgo along with the ibuprofen. ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा it can decrease the effect of alprazolam. Alprazolam का इफेक्ट को उसको डिक्रीज कर सकता है कैरसी कैरिसी प्रोडोल और सीटोप्राम, डायजिपाम, हेलोपेरिडोल और प्रोप्रेनोलॉल एटसेट्रा, इन सब के जो इफेक्ट्स हैं उनको ये डिक्रीज कर सकता है। ठीक है, ये जनरली आपका जो ये सारे इफेक्ट हैं ये आपके सीएनएस डिप्रेसेंट इफेक्ट इफेक्ट कॉज करती हैं ड्रग। लेकिन अगर आप जिंको लेते हो तो उससे आपका जो सीएनएस डिप्रेशन वाला इफेक्ट है इन ड्रग्स का वो इफेक्ट हो सकता है, उस इफेक्ट को वे कम कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसको फ्लोक्सेटिन के साथ लोगे तो इट कैन कॉज हाइपोमेनिया, आपको हाइपोमेनिया हो सकता है अगर फ्लोक्सेटिन के साथ लेते हो। Ginkgo may slow down the metabolism of certain drugs, ठीक है। जनरली क्या होता है कि आपकी आप ड्रग लेते हो वो आपके लिवर में मेटाबोलाइज या किडनी में या कहीं भी मेटाबोलाइज होती है, तो ये कुछ ड्रग के मेटाबॉलिज्म को स्लो डाउन कर देता है, जिससे कि उनका एलिमिनेशन प्रोलॉन्ग टाइम लगता है एलिमिनेट करने में उस ड्रग को, ठीक है। इसके अलावा it can decrease the effect of anti diabetic drug such as glimepiride, insulin और रोजिग्लिटाजोन। जैसे हमने पिग्लिटाजोन का एग्जांपल लास्ट क्लास में पढ़ा था, तो वैसे ही यहाँ पे जिंकगो को आप अगर लोगे तो जो एंटी डायबिटिक इफेक्ट है इन ड्रग्स का वो कम हो जाएगा। इसके अलावा कुछ ड्रग्स हैं जैसे ट्राडाजोन है, when taken with ginkgo it may cause serious side effects. इसके अलावा hydrochlorothiazide when administered with ginkgo it can cause increase in blood pressure. तो ये ध्यान में रखना है आपको। इन ड्रग के साथ आपको जिंकगो को कतई नहीं लेना है क्योंकि it can have interactions with the ginkgo, ठीक है। तो ये इंटरेक्शंस हो गए आपके जिंकगो के। Moving on to the next drug ginseng. जैसे हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था, जिनसेंग को मैन रूट भी कहा जाता है। मैन रूट और मैन रूट इसका सिनोनम है, रेड बेरी भी कह सकते हैं, रेनशन या होंग शेन इसके नाम है। मैन रूट इसे इसलिए कहते हैं कि अगर आप दूर से देखो तो इसकी जो जड़ है वो एक रिजेंबल करती है, जैसे ये हेड हो गया मैन का और ये आर्म्स हो गई और ये लेग्स हो गए, इसीलिए इसका नाम मैन रूट पड़ा है। एक मैन की तरह ये दिखता है। इस ये सिनोनम है, बहुत बार आपसे जीपैट वगैरह में पूछा जाता है। इसके जो बॉटनिकल सोर्स हैं वो आप देख लीजिए। It consist of dried roots of Panax ginseng, Panax ginseng, Panax notoginseng, Panax japonica. तो ये इसके बॉटनिकल स्पीसी बॉटनिकल सोर्स हैं, ये स्पीसीज है जहां से आपको ये जिनसेंग मिल सकता है। अरेलियसी फैमिली को ये जो प्लांट है बिलोंग करता है और ऐसा माना जाता है कि जिनसेंग का प्लांट जितना पुराना होता है उसकी उतनी ही वैल्यू होती है, उतनी उसकी प्राइस होती है। इसके अलावा इसका डिस्ट्रीब्यूशन अगर आप देखो तो ज्योग्राफिकली ये यूएसए में अच्छे से मिलता है, चाइना में अच्छे से मिलता है, मंचूरिया में, Eastern Asia, Korea and Japan और north east India. North east India जैसे हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि मिजोरम और नागालैंड के कुछ एरियाज हैं, कुछ डिस्ट्रिक्ट हैं जहाँ पे जो जिनसेंग है उसको उगाया जा रहा है ड्यू टू वेदर कंडीशन, वहाँ के एनवायरनमेंट उसको फेवर करता है उसकी ग्रोथ को, इसीलिए वहाँ पे वो उगाया जा सकता है। इसके अलावा मॉर्फोलॉजी अगर आप देखो, it is a smooth perennial herb with large fleshy spindle shaped very slow growing pale yellow to brownish root. तो ये जो हमने दिखा है pale yellow to brownish root, ये इसकी मॉर्फोलॉजी है। ऊपर से जनरली ये स्मूथ होती है, पेरिनियल प्लांट है ये और बड़ा बड़ी बड़ी सी जड़ मिलती है आपको, इसलिए इसको लार्ज और फ्लैशी, इसके अंदर बहुत सारा केमिकल मतलब पाउडर भी आपको मिलेगा जो कि जनरली स्टार्च कंटेंट होता है।
इसके केमिकल कॉम्पोजिशन अगर आप देखो तो ये इसका बेसिक केमिकल मॉइटी है और इस केमिकल मॉइटी में ये देख लो आप, ये साइक्लोपेंटेनोफेनेंथ्रीन रिंग है। साइक्लोपेंटेनोफेनेंथ्रीन रिंग ये रिस्पॉन्सिबल होता है आपके कोलेस्ट्रॉल के फॉर्मेशन में या और जो स्टेरॉयडल हार्मोन्स होते हैं उनके फॉर्मेशन में ये हेल्प करता है। तो केमिकल कांस्टेंट इसके अंदर जो मौजूद होते हैं वो सब यहीं से डेराइव हुए हैं, इसी केमिकल स्ट्रक्चर से। तो इन्हीं इसी केमिकल स्ट्रक्चर से रिलेटेड केमिकल कांस्टेंट आपको इसके डेरिवेटिव्स आपको इसके अंदर मिलने वाले हैं। जैसे कि ginseng root contain two to three percent of ginsenosides of which RG1, RC, RD, RE, RB1, RB2 and RB0 are quantitatively the most important. इनकी कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है आपके जो मेन मतलब ओवरऑल कंटेंट होता है उसमें इन सारे जो ग्लाइकोसाइड्स हैं इनकी कंसंट्रेशन करीब दो से लेकर तीन परसेंट तक होती है और ये मेजर कंसंट्रेशन में होते हैं। और क्योंकि ये मेजर कॉन्सेंट्रेशन में होते हैं तो आपके ब्लड स्ट्रीम में ये आएंगे ही आएंगे और इन्हीं का इंटरेक्शन आपकी मेन ड्रग के साथ या एलोपैथी ड्रग के साथ हो सकता है। तो आगे पढ़ेंगे हम कौन कौन से इंटरेक्शन होते हैं। इसके अलावा कुछ और कंपोनेंट इसके अंदर जिनसेंग के अंदर होते हैं। जिनसेंग ऑयल्स होते हैं इसके अंदर, कुछ फाइटोस्टेरॉल्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, शुगर्स होती हैं, ऑर्गेनिक एसिड्स हैं, नाइट्रोजनस सब्सटेंसेज हैं, अमीनो एसिड्स हैं, मिनरल्स हैं, विटामिन्स हैं और कुछ एंजाइम्स भी हैं। तो इन सभी केमिकल कॉन्स्टेंट की वजह से इंटरेक्शन होंगे और इस ड्रग की जो फार्माकोलॉजिकल एक्टिविटी है, क्योंकि ये सेपोनिन ग्लाइकोसाइड्स हैं, तो ये ग्लाइकोसाइड्स की वजह से ही ये ड्रग जो है बहुत अच्छी रिवाइटलाइजर है, एनर्जाइजर है। आप इसको कंज्यूम करते हो तो आपको एनर्जेटिक फील होता है। एनर्जेटिक फील इसलिए होता है क्योंकि रॉ मटेरियल आपकी बॉडी को मिल जाता है, जिससे कि हार्मोनल सिंथेसिस हो जाती है, इसीलिए आपको एनर्जेटिक फील होता है। तो अब इंटरेक्शंस की अगर हम बात करें, कौन कौन से इंटरेक्शंस होते हैं। इंटरेक्शन से पहले हम यूजेस देखेंगे कि कहाँ कहाँ हम इसको यूज कर सकते हैं। तो ginseng is use to treat depression, anxiety, general fatigue, chronic fatigue syndrome and multiple sclerosis. तो ये जो ब्रेन डिसऑर्डर्स हैं, ब्रेन रिलेटेड डिप्रेशन हुआ, एंग्जाइटी हुई, या फिर आपको फैटीग हुआ, क्रोनिक फैटीग सिंड्रोम हो या या एमएस हुआ, मल्टीपल स्क्लेरोसिस हुआ, तो उन सब के ट्रीटमेंट में आप जिनसेंग को यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये एक्सपेरिमेंटली गुड रिजल्ट्स देता है। इसके अलावा it is also use in the treatment of anaemia, अगर आपको अनीमिया है, स्पेशली आयरन डेफिशिएंट अनीमिया अगर आपको है। इसके अलावा क्रोनिक ब्रोंकाइटिस है, स्वाइन फ्लू है, प्री डायबिटिक है या डायबिटीज़ है, गैस्ट्राइटिस है, सीओपीडी है, फर्टिलिटी प्रॉब्लम्स हैं, तो इन सभी जगह हम जिनसेंग को यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये खुद में एक बहुत अच्छा रिवाइटलाइजर है, आपको एनर्जेटिक फील कराता है। तो ऑटोमेटिकली इन सारी जो ये सारी जो डिसीजेज हैं, ये जो सारी स्टेट्स हैं, हेल्थ स्टेट्स हैं, इनमें आपको जनरली डिप्रेस्ड फील होता है और जिनसेंग खाने के बाद आपको एनर्जेटिक फील होता है, इसीलिए इसको आप यहाँ पे एम्प्लॉय कर सकते हो। इसके अलावा It is use in the treatment of bleeding disorders अगर आपके अंदर हैं, लॉस ऑफ एपेटाइट अगर है, वॉमिटिंग है, इंटेस्टिनल प्रॉब्लम्स हैं, गॉल स्टोन्स हैं, बैड ब्रीथ है, इंसोमनिया है, नर्व डिसऑर्डर है, नर्व पेन है, कन्वल्जन्स अगर आते हैं, हेडेक वगैरह होता है, हाई ब्लड प्रेशर होता है, हार्ट फेलियर होता है, तो उन सभी में हम इसको जिनसेंग को कॉमनली यूज़ कर सकते हैं। फिर बात आती है साइड इफेक्ट्स की। नॉर्मली बिना किसी ड्रग के साथ अगर आप इसको नॉर्मली खाते हैं तो आपको कौन से कॉमन साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं ये आपको पता होना चाहिए। कॉमनली देखो तो स्किन रिएक्शंस आपको हो सकते हैं, डायरिया आपको हो सकता है, इंसोमनिया हो सकता है, हेडेक हो सकता है। ये जनरली जब लार्ज कॉन्सेंट्रेशन में आप ड्रग को यूज़ करते हैं, हाई कॉन्सेंट्रेशन में, हाई डोज में अगर आप ड्रग को यूज़ करते हैं तो ये सारी चीज़ें आपको हो सकती हैं। Diarrhoea, insomnia, headache, rapid heart beat, क्योंकि ये खुद में रिवाइटलाइजर है, हार्ट बीट को बढ़ाता है, तो आपको हार्ट बीट भी अगर ज़्यादा खाओगे इसको तो आपको रैपिड हार्ट बीट फेस करनी पड़ सकती है। इंक्रीज और डिक्रीज ब्लड प्रेशर, यानी कि ब्लड प्रेशर में फ्लक्चुएशन आपको देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा लॉस ऑफ एपेटाइट हो सकती है, इचिंग हो सकती है, वजाइनल डिस्चार्ज या वजाइनल ब्लीडिंग आपको देखने को मिल सकती है। अगर ये कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं, अगर आप जिंको को जिनसेंग को ऐसे ही कंज्यूम करते हैं तो आपको कॉशियस रहना चाहिए इन सारे साइड इफेक्ट्स से। अब बात करते हैं हम इंटरेक्शंस की कि जिनसेंग किन ड्रग के साथ इंटरेक्ट कर सकता है। तो यहाँ देख सकते हैं अगर कैफीन के साथ हम इसको लेंगे, कैफीन खुद में भी एक सीएनएस स्टिमुलेंट है, तो अगर इसको आप जिनसेंग के साथ लेंगे तो it can cause serious reactions, जैसे कि increase high increase heart rate हो सकता है, हाई बीपी हो सकता है आपका, क्योंकि दो दो ऐसी चीज़ें आप कंज्यूम कर रहे हो जो कि सीएनएस स्टिमुलेंट खुद में है। इसके अलावा it decreases the effect of oestrogen pills, furosemide, midazolam and nifedipine, क्योंकि हमने इसका स्ट्रक्चर देखा, उस स्ट्रक्चर में क्या था कि बेस स्ट्रक्चर कोलेस्ट्रॉल न्यूक्लियस था, तो ये जो ईस्ट्रोजन पिल है उनकी इफेक्टिविटी को ये कम कर सकता है। इसके अलावा metabolism of imatinib, anti amitriptyline, clozapine और डोमप्रेजिल, फेंटेनाइल, फ्लोक्सेटिन, मेथाडोन, इनके साथ भी ये इंटरेक्ट कर सकते हैं, इनके मेटाबॉलिज्म को ये इफेक्ट कर सकती है ड्रग। इसके अलावा it can cause the decrease it can cause the decrease in the effectiveness of immunosuppressant drug, जैसे साइक्लोस्पोरिन है उसकी उसकी ड्रग उसकी जो एफिकेसी की उसको कम कर सकता है। इसके अलावा पेनेक्स जो है it slow down the blood clotting, blood clotting को ये स्लो डाउन कर सकता है, तो आइबुप्रोफेन वगैरह के साथ हम इसको कॉशियसली लें। इसके अलावा ginseng when use with HIV drugs like raltegravir, it increase the chance of liver toxicity, तो यहाँ पे लिवर टॉक्सिसिटी आपको देखने को मिल सकती है अगर एंटी एचआईवी ड्रग के साथ आप जिनसेंग को यूज़ करते हैं। तो ये है इंटरेक्शंस जिनसेंग के। तो थैंक यू सो मच, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं drugs, possible drug interactions of certain drugs, जैसे कि गार्लिक हुआ, पेपर हुआ आपका, एफेड्रा हुआ, उनके बारे में, उनके साइड इफेक्ट्स के बारे में हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। Thank you so much.